Hello students, I welcome you once again to this channel Prabhavi competition. अब मैं सबका स्वागत करता हूं दोस्तों। आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, बहुत ही अच्छे से तैयारी भी कर रहे होंगे। दोस्तों बात करें हम इस पार्टिकुलर सीरीज़ की जो हम कवर कर रहे हैं। ये series UP public service commission के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं उनमें पूछे गए क्वेश्चंस का ये पूरा एक वो है, एक सीरीज़ है जिसमें आपको topic wise, subject wise, topic wise सब कुछ इसमें आपको दिया गया है। जैसे हिस्ट्री, हिस्ट्री में टॉपिक वाइज, वैसे ज्योग्राफी, ज्योग्राफी में टॉपिक वाइज। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सीरीज हो जाती है, नॉट ओनली फॉर यूपी के एग्जाम्स के लिए, यूपी के एग्जाम्स के लिए ऑफ कोर्स वेरी इंपॉर्टेंट है, कोई डाउट नहीं है, लेकिन इसमें जो एक सिस्टमेटिक तरीके से बनाया गया है तो अदर एग्जाम्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट ये हो जाता है। तो चैनल पर नए हैं, ऐसे ही कंटेंट लगातार देखते रहना चाहते हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। अभी तक हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन में 20 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे। इंडस वैली सिविलाइजेशन में ही अगला सवाल है, two statements are given, that is assertion और रीजन वाला सवाल सवाल है। असर्शन कहता है कि the towns of Mohenjodaro and Harappa are extinct now. Definitely extinct तो हो ही चुके हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन के जितने भी टाउन्स थे सभी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, इनको एक्सकवेट करके हमने निकाला है, ठीक है, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, यहाँ पे अब वो सभ्यता नहीं रहती है। So the towns of Mohenjodaro and Harappa are extinct now, बिल्कुल एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। और दोनों ये साइट जो है ये पाकिस्तान में है। बात करें हम मोहनजोदाड़ो की तो मोहनजोदाड़ो जो है ये Larkana district of Sindh province में ये पड़ता है। वही अगर बात करें हड़-, हड़प्पा की तो हड़प्पा पड़ता है कहाँ पे, ये पड़ता है Sahiwal district Punjab province of Pakistan, ये पड़ता है, दोनों पाकिस्तान में। रीजन देखिए, असर्शन हमने डिस्कस कर लिया। रीजन कहता है कि they appeared during excavation, definitely ये बात बिल्कुल सही है, दोनों बातें सही हैं कि भाई एक तो ये एक्सटिंक्ट हो चुका है, अभी ये एक्सकेवेशन जब हमने किया, एक्सकेवेशन जब हमने किया 1921 में हड़प्पा का, तो पता चला, डेफिनेटली पता चला, दयाराम साहनी जो लीड कर रहे थे इसको, तो पता चला हमें इसके बारे में। तो दोनों सही है, असर्शन और रीजन दोनों सही है, लेकिन रीजन जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है असर्शन का, एक्सटिंक्ट होने का ये करेक्ट जो है रीजन नहीं हो सकता है। तो दोनों सही है कि भाई ए और आर, असर्शन और रीजन दोनों ट्रू है, आर जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है ए का, ये होगा सही आंसर इसका, तो आंसर होगा बी।
सी, ठीक है, तो both the statement are true as Mohenjodaro and Harappa had lost their entity in nineteen century, बिल्कुल सही है। The excavation carried out on these two Indus sites provide information about these two places of historical importance. अगला क्वेश्चन देखेंगे, a great bath was found from which site of Indus civilization. देखिए ये जो है one of the most important site माना जाता है, one of the most important discovery मानी जाती है, हड़प्पन सिविलाइजेशन कह ले या फिर इंडस सिविलाइजेशन कह ले, दोनों एक ही बात है। इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है ग्रेट बाथ। एक रिचुअल बाथ के लिए शायद इसको यूज किया जाता है, ऐसा हमारा आर्कियोलॉजिस्ट ने इन्फ्रेंस निकाला है। ये पाया गया है मोहनजोदाड़ो में। कुछ इस तरीके का ये स्ट्रक्चर है, बारह फीट, बारह मी-, मीटर सॉरी नॉर्थ साउथ, ये जो इसकी लेंथ है ये बारह मीटर है और ये जो इसकी ये वाली पोर्शन है ये है सात मीटर, सात मीटर। यहाँ पे सीढ़ियाँ दे रखी हैं नीचे उतरने के लिए, इस दोनों साइड से नीचे उतरने के लिए ये, और इसी में वेल है ताकि पानी का सप्लाई हो सके यहाँ पे। और इधर रूम्स बना रखे थे इन्होंने ताकि चेंज ओवर किया जा सके, चारों तरफ रूम्स बना रखे थे। तो ये रिचुअल बाथ के लिए शायद यूज हुआ करता था। और इसकी जो गहरान थी इसमें, ये जो ग्रेट बाथ में गहरान थी ये थी 2.44 मीटर, ठीक है। So the remains of great bath has been found from Mohenjodaro. It was earliest public water tank in ancient world. It measures approximately 12 metres north south में एंड 7 मीटर जो है ये मैक्सिमम, अ, 7 मीटर ये वाइड है। मैक्सिमम इसका डेप्थ जो है 2.44 मीटर है। And there were stairs in north and south end of tank. जैसा मैंने बताया कि यहाँ पे भी स्टेयर है नीचे उतरने के लिए और यहाँ पे भी स्टेयर था नीचे उतरने के लिए, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे। The remains of wells inside the houses is found from which site of matured Indus civilization? The remains of wells inside the houses is found from which site of matured Indus civilization? Answer होगा इसका, आंसर होगा मोहनजोदाड़ो। देखिए यहाँ पे जो घर हैं, यहाँ पे जो हाउसेस बने हैं, इन हाउसेस के अंदर खुद का इन्होंने ब्रिक मेड जो है वेल बनाया हुआ था और ऐसी जो है 700 वेल्स जो है पाई गई हैं मोहनजोदाड़ो से। तो बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड तरीके से जो है ये साइट डेवलप की गई थी। हम जानते हैं कि इंडस सिविलाइजेशन एक अर्बन सिविलाइजेशन थी, टाउन प्लानिंग था, सब कुछ था। सड़कें एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे काटती थी, नालियाँ सड़कों के साथ हर घर को कनेक्ट करती थी। So the evidence of well inside the houses has been found from Mohenjodaro. The residential houses in Mohenjo-daro and other Indus towns were well equipped and well furnished with the all necessities of human life. People of Mohenjo-daro had about 700 wells which brought underground water to the surface. चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। The figurine of horned deity, the figurine of horned deity inscribed on terracotta is found from which place? तो दोस्तों याद रखिएगा, सिंगल हॉर्न की एक डाइटी का जो टेराकोटा, टेराकोटा क्या होता है, पक्की मिट्टी के जो बने हुए जो चीज़ होते हैं उसे टेराकोटा इक्विपमेंट बोलते हैं। तो ये जो है टेराकोटा जो है तो मिला है यहाँ पे हॉर्न डाइटी का, ये मिला है हमें लोथल से। लोथल जो कि साइट है गुजरात में, गुजरात में ये साइट है और इसे पोर्ट सिटी के भी नाम से जाना जाता है। So a terracotta mask of horned deity has been found from Lothal, ठीक है, लोथल से ये मिला है। एंड अगर इसको कंपेयर किया जाए, पेरिटी इसकी बिठाई जाए, तो its parity is established with the Iranian god Agni. ये वो अग्नि नहीं है हमारे वाले जो होते हैं, इनका मतलब होता है अथा या फिर अर्का। चलिए अगला सवाल देखेंगे, 25 नंबर देखेंगे। In context to the Harappan civilization, the evidence of rock cut architecture, rock cut architecture has been found from which place? देखिए यहाँ पे जो है रॉक कट जो है आर्किटेक्चर देखने को मिला है और ये जो है धोलावीरा में, धोलावीरा में ये देखने को मिला है। धोलावीरा जो है अगेन भारत के गुजरात में एक साइट है, कच्छ रीजन में पड़ता है, कच्छ रीजन में। और यहाँ पे पत्थरों से काट के आर्किटेक्चर बनाया गया है, यहाँ पे पाया गया। और सात सेवन हेमीस्फेरिकल कंस्ट्रक्शन किए गए हैं, ये धोलावीरा से किए गए हैं, जिसमें दो जो हैं वो एलिवेटेड हैं और उसमें डिटेल वाइज आप उसको देख सकते हैं, which were constructed over large rock cut chambers. Chambers नीचे बनाए गए, उसके ऊपर ये बनाया गया है। Dholavira site is located in Kutch district of Gujarat as explained you. और इसकी जो डिस्कवरी की थी वो जेपी जोशी साहब ने उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में की थी, जेपी जोशी साहब ने। एंड द एक स्टेडियम का भी यहाँ पे एविडेंस मिला है जहाँ पे बिग साइन बोर्ड्स लगाए गए हैं, तो हो सकता है कि लोग उस स्टेडियम को डिफरेंट स्पोर्ट्स वगैरह एक्टिविटी के लिए यूज करते होंगे। This town was divided into three parts. अब देखिए यूजुअली जो indus valley civilization की जो खासियत क्या थी, यूजुअली इनका जो साइट होता था वो दो पार्ट में बटा होता था। अपर जो पार्ट होता था उसे फोर्ट कहते थे, अपर पार्ट ये थोड़ा हाइट पे होता था, और जो लोअर पार्ट होता था बड़ा होता था, लोअर पार्ट बड़ा होता था उसे हम लोअर टाउन कहते थे, लोअर टाउन कहते थे। लेकिन यहाँ पे धोलावीरा में ये नहीं था। धोलावीरा में फोर्ट तो था ही, फिर मिडिल टाउन था जो कि फोर्ट से थोड़ा बड़ा था, और फिर जो है लोअर टाउन जो सबसे बड़ा था। तो धोलावीरा जो है एक बड़ी साइट थी और ये भारत की सेकेंड, सेकेंड लार्जेस्ट साइट है in terms of area. Bharat में जितने भी इंडस वैली सिविलाइजेशन के साइट है उनमें दूसरा सबसे एरिया में ये बड़ा ये साइट है। पहला, अब आप पूछोगे कि कौन सा है सर, तो पहला जो साइट है जो कि सबसे बड़ा है भारत में, भारत में बात कर रहा हूँ, पूरे पाकिस्तान और अफगानिस्तान मिला के नहीं कर रहा हूँ, भारत की बात कर रहा हूँ। हम जानते हैं कि indus valley civilization India, Pakistan और अफगानिस्तान में फैला हुआ था, ठीक है। लेकिन हम इंडिया की बात करें तो नंबर वन पे जो सबसे बड़ा साइट था इंडस वैली सिविलाइजेशन को वो है राखीगढ़ी। राखीगढ़ी दोस्तों आपको ये देखने को मिलता है कहाँ पे, ये आपको देखने को मिलेगा हरियाणा में, फर्स्ट सबसे बड़ा एरिया के टर्म में। सेकेंड पे आता है धोलावीरा। चलिए अगला देखते हैं छब्बीस number. Which of the following, which of the following town of Harappan civilization was divided into three part. तो अभी डिस्कस किया था धोलावीरा, अभी डिस्कस किया था Dholavira. The largest Harappan site in India is, देखो क्वेश्चन भी आ गया, आंसर होगा राखीगढ़ी। राखीगढ़ी हरियाणा में पड़ता है, हरियाणा में पड़ता है हिसार जिले में। सो द लार्जेस्ट साइट जो है, लार्जेस्ट साइट है ये हिसार जिले में पड़ता है राखीगढ़ी, हरियाणा में, ठीक है। इंडस वैली का भारत में सबसे बड़ा साइट है एरिया के टर्म्स में। Other towns recognised as big towns were Mohenjodaro जो कि पाकिस्तान में है, हड़प्पा पाकिस्तान में है, धोलावीरा भारत में है, कालीबंगन आपके हनुमानगढ़ जिले राजस्थान में पड़ता है। Rakhigarhi is located in Hisar district of Haryana. Other Harappan site in Haryana are Banawali, Mitathal, Kunal. ये तीन और साइट हैं जो कि आपके हरियाणा में पड़ते हैं, मिताथल, कुनाल और बानावली। इसके अलावा राखीगढ़ी तो है ही। The excavation of Rakhigarhi was carried out by doctor Suraj Bhan. The remains of pre Harappan age were also found from Rakhigarhi. मतलब हड़प्पा से पहले के भी जो सभ्यता रहती थी उसके भी रिमेन्स यहाँ पे पाए गए हैं। तो ये एक ट्रांजिशन हुआ है इसमें कि इसमें पहले तो हड़प्पा से पहले वाले भी लोग रहते थे, फिर हड़प्पन सिविलाइजेशन के लोग आए और सो ऑन, ऐसा चलता रहा है। अगला सवाल देखेंगे अट्ठाईस number. <clears throat> Which of the following pair is related to the sites of Harappan civilization and their location is not correctly matched. यार क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, नॉट करेक्टली मैच पूछा है। यूपी, यूडीए और एलडीए का सवाल है, जो लोअर डिविजनल जो होता है उससे उसका सवाल है, अपर डिवीजन। तो आलमगीरपुर बिल्कुल करेक्टली मैच है, ये उत्तर प्रदेश में पड़ता है और ये जो है साइट जो है ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का साइट है, हड़प्पन सिविलाइजेशन का साइट है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है, बिल्कुल सही है। और ये जो साइट है दोस्तों आलमगीरपुर, ये ईस्टर्न मोस्ट साइट है, ईस्टर्न मोस्ट साइट है indus valley civilization का। वही अगर बात करें बनावली की, तो बनावली जो है ये हरियाणा में साइट है, बिल्कुल सही है, ये भी सही मैच है। दाइमाबाद महाराष्ट्र में है और ये दाइमाबाद जो है ये साउदर्न मोस्ट साइट है, साउदर्न मोस्ट साइट है indus valley civilization का। राखीगढ़ी की बात करें तो राखीगढ़ी हिसार जिले में पड़ता है, हरियाणा में। यहाँ पे क्या लिखा है? राजस्थान, तो गलत है और हमसे गलत ही पूछा है, आंसर होगा डी। अगला सवाल देख लेते हैं। Excavation work in Chanhudaro was discovered by, directed by. Excavation work in Chanhudaro was directed by, तो इसको डायरेक्ट किया था E J H मैकई ने, ई जे एच मैकई ने। चन्हुदड़ो एक पाकिस्तान में ये साइट है, पाकिस्तान में ये मोहनजोदाड़ो से 80 किलोमीटर की दूरी पर है, मोहनजोदाड़ो से 80 किलोमीटर की दूरी पे है। पहला ऐसा साइट है जहाँ पे कर्व्ड, कर्व्ड ब्रिक्स पाए गए हैं, कर्व्ड ब्रिक्स पाए गए हैं। और इसके एक्सकेवेशन में हमें ये भी पता चलता है कि यहाँ पे जो है मेटल की इंडस्ट्री हुआ करती थी, फैक्ट्रीज हुआ करती थी, क्योंकि मेटल के फर्नेसेस, फर्नेसेस क्या होते हैं, वो जो आप देखते हो ना कि जहाँ पे पिघलाया जाए मेटल, वहाँ पे पाया गया है, चन्हुदड़ो में पाया गया है। टॉय की फैक्ट्री के रिमेन्स पाए गए हैं, तो ये फेमस है इसके लिए, ठीक है, चन्हुदड़ो फेमस है इसी चीज़ के लिए। अगला सवाल देखेंगे। <clears throat> Who had used the word Indus civilization at first time? First पहली बार जो है इंडस सिविलाइजेशन का जो ये इस हड़प्पन सिविलाइजेशन पहले इसे बोला जाता था, याद रखिएगा, क्योंकि हड़प्पा सबसे पहला साइट था जिसे खोजा गया था, तो हड़प इसी के नाम पे, पहले साइट के नाम पे हड़प्पन सिविलाइजेशन नाम रख दिया गया। लेकिन बाद में रियलाइज हुआ सर जॉन मार्शल को कि यार ये तो इंडस नदी के किनारे किनारे जो है, ये इंडस नदी और उसके सहायक नदियों के किनारे किनारे ये पूरी सिविलाइजेशन थी, तो इसका नाम इंडस सिविलाइजेशन रख दिया गया सर जॉन मार्शल के द्वारा। So Sir John Marshall was the first scholar who used the term Indus civilization for the Harappan civilization. As maximum expansion of the civilization in the Indus Valley region, that is why Sir John Marshall named it as Indus Valley Civilization. अगला सवाल देख लेंगे। <clears throat> अगला सवाल कहता है कि the first archaeologist who excavated Harappa but could not recognize its significance was. इन्होंने हड़प्पा की खोज कर दी, एक्सकेवेट कर दी, लेकिन इसके सिग्निफिकेंस को समझ नहीं पाए ये। और ये कहानी है अठारह सौ बहत्तर तिहत्तर में, अठारह सौ बहत्तर तिहत्तर में इन्होंने ये काम किया था।
ठीक है, अठारह सौ बहत्तर तिहत्तर में काम किया था। हालांकि हड़प्पा के बारे में बताऊं तो जब उस समय रेलवे डेवलप हो रहा था उस रीजन में, तो बहुत सारे ब्रिक्स हड़प्पन सिविलाइजेशन के रेलवे में यूज कर लिए गए, वरना वो ब्रिक्स हुए होते, अगर नहीं यूज किए हुए थे तो अभी और ज़्यादा जानकारी हमें हड़प्पा के बारे में मिलती। सो ये इनका नाम है अलेक्जेंडर कनिंघम। और अब अगर अलेक्जेंडर कनिंघम की बात करें <clears throat> तो इनको फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी माना जाता है, फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी माना जाता है। फर्स्ट डायरेक्टर थे ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के। एंड ये एक ब्रिटिश आर्मी के ऑफिसर थे, ब्रिटिश आर्मी के ऑफिसर थे जो इनका इंटरेस्ट आर्कियोलॉजी में था। So the first archaeologist who excavated Harappa but could not recognize its significance was Sir Alexander Cunningham. He was the founding head of Archaeological Survey of India and first person to really put Harappa on the world archaeological map. He first excavated at the site in 1872 and 1873 वाले ईयर में। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन कहता है कि मैच करना है आपको लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है। एक तरफ है साइट्स ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन, दूसरी तरफ है वो किन नदियों के किनारे बसे हुए हैं। हम जानते हैं कि लोथल जो है भोगवा नदी के किनारे बसा हुआ है। अगर गुजरात को मैप पे देखेंगे तो हम जानते हैं कि गुजरात में ही तो है ये लोथल। तो यहाँ पे ये भोगवा नदी ऐसे आती है, ऐसे आती है, पूरा बेसिन बनती है और समवेयर यहीं पे लोथल है। तो लोथल को जो है कनेक्ट, यहाँ पे लोथल है, लोथल को कनेक्ट करती थी ये, यहाँ पे कैनल बना दिया था उस समय के लोगों ने इस नदी पे, और लोथल को इन रीजन से कनेक्ट करती थी ये भोगवा नदी, और यहाँ पे ट्रेड होता था। ये एक समय बहुत इंपॉर्टेंट सी पोर्ट हुआ करता था भारत का, ठीक है, हड़प्पन सिविलाइजेशन से, जहाँ से मेसोपोटामिया जैसी जगह में, यानी कि प्रेजेंट डे इराक, ईरान वाला रीजन, सीरिया, कुवैत, वहाँ पे ट्रेड हुआ करता था। हड़प्पा जो है ये रवि नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। लोथल हमने देख लिया, भोगवा, कालीबंगन घग्गर राजस्थान में, ठीक है, और रोपड़ सतलज नदी पे पंजाब में, ये साइट जो है इन नदियों पे बसे हुए हैं। तो करेक्ट मैच होगा ए, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि हड़प्पा रवि नदी, <clears throat> कालीबंगन घग्गर, लोथल भोगवा नदी और रोपड़ जो है सतलज नदी। अगेन लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है। एक तरफ है हड़प्पन साइट, दूसरी तरफ है उनके लोकेशन। मांडा, मांडा हम जानते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर में ये साइट है, और ये मांडा जो है सबसे नॉर्दर्न मोस्ट साइट है, नॉर्दर्न मोस्ट साइट है मांडा। दाइमाबाद हम जानते हैं दोस्तों, दाइमाबाद जो है सबसे साउदर्न मोस्ट साइट है हड़प्पन सिविलाइजेशन का, ये पड़ता है आपको महाराष्ट्र में। कालीबंगन हम जानते हैं कि हनुमानगढ़ जिले राजस्थान में ये पड़ता है। और राखीगढ़ी तो हमने डिस्कस ही किया था कि इंडिया का नंबर वन ये in area, in terms of area ये number one Indus valley civilization का साइट है। तो इस तरीके से कुछ मैच बैठेगा, आंसर होगा सी। मांडा देख सकते हैं जम्मू कश्मीर, दाइमाबाद महाराष्ट्र, कालीबंगन राजस्थान और राखीगढ़ी जो है हरियाणा में पड़ता है।
अगला सवाल लेंगे। अगला सवाल कहता है कि which which one of the following is not correctly matched. Correctly match नहीं है। हड़प्पा की खोज 1921 में दयाराम साहनी ने की थी, तो ये तो सही मैच है। लोथल की खोज सर एस आर राव ने की थी। कब की थी दोस्तों? सर एस आर राव साहब ने कब की थी? एस आर राव साहब ने की थी इसकी उन्नीस सौ सत्तावन में, तो ये भी सही है। सुरकोतदा, सुरकोतदा जो है ये आपके गुजरात में ही पड़ता है और भुज से, भुज से ये जो है इसकी दूरी लगभग सुरकोतदा की भुज से दूरी 160 किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट एरिया में साइड में पड़ता है, भुज से इसकी दूरी है। जेपी जोशी साहब ने इसकी खोज करी थी 1964 से लेकर अड़सठ तक ये चलता रहा एक्सकेवेशन। धौलावीरा का जो है इसका श्रेय जाता है अगेन जेपी जोशी साहब को। ये दोनों साइड सर कोतदा और धोलावीरा दोनों गुजरात में, दोनों की खोज जो है जेपी जोशी साहब ने की थी। जेपी जोशी साहब ने इसे सड़सठ से अड़सठ तक में खोज लिया था, डिस्कवर किया था, बट इसको एक्सकवेट किया, इसको एक्सकवेट किया आर एस बिष्ट साहब ने 1990 से उन्नीस सौ इक्यानवे में धोलावीरा को एक्सकवेट किया था। याद रखिएगा धोलावीरा और सुरकोतदा जो है दोनों इंडिया में गुजरात में साइट हैं। Dholavira was primarily discovered by JP Joshi साहब, बट इसकी जो एक्सकेवेशन है आर एस बिष्ट ने उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में करवाई थी। अगला सवाल कहता है कि लिस्ट वन को लिस्ट टू से अगेन मैच करना है। हड़प्पा में एक साइट मिला है दोस्तों, ब्यूरियल आर थर्टी सेवन करके। इसमें जो पैटर्न है वो दिखाया गया है कि स्केल्टन का मुंडी इधर है और स्केल्टन जो है ऐसे सोया हुआ है, ठीक है, इस तरीके से दफनाया गया है। ब्यूरियल आर थर्टी सेवन क्या है? ये सिमेट्री है, सिमेट्री जो होती है, ठीक है, सिमेट्री जो क्रीमेशन होता है वहाँ, ठीक है। तो ब्यूरियल आर थर्टी सेवन हड़प्पा में है, बिल्कुल सही मैच है ये। लोथल में क्या है? लोथल में डॉकयार्ड है और इसी से प्रूफ होता है कि लोथल एक बहुत बड़ा जो है क्या हुआ करता था, पोर्ट सिटी हुआ करता था। कालीबंगन में जुते हुए खेत, यानी कि प्लोड फील्ड, जुते हुए खेत, जोते गए खेत या फिर प्लोड जो फील्ड हैं वो कालीबंगन में पाए गए हैं। मोहनजोदाड़ो में फिगरीन ऑफ डांसर, नर्तकी की मूर्ति मिली है मोहनजोदाड़ो में। तो इस तरीके से कुछ मैच बनता है, ठीक है, इस तरीके से कुछ मैच बनता है। और जो हड़प्पा में ये जो ब्यूरियल आर थर्टी सेवन मिला है, इसमें जो ये जो इन्होंने इसको जब इनको अच्छे से खुदाई करके देखा तो इसके क्या-क्या मिले, इनको पता चला कि इसको पैथोलॉजिकल डिसऑर्डर भी हुआ करते थे, लोगों को पैथोलॉजिकल डिसऑर्डर हुआ करते थे, ठीक है। इसके अलावा मेटाबॉलिक डिजीजेस भी उनको हुआ करते थे। ये सब इनके स्केल्टन से इन्होंने पता लगाया है, ठीक है। अर्थराइटिस हुआ करता था उन उस समय के लोगों के। तो इस तरीके से जो है ये burial R thirty seven important है।
तो देख सकते हैं जैसा कि मैंने बताया कि हड़प्पा जो है ब्यूरियल आर थर्टी सेवन के लिए फेमस है, लोथल में डॉकयार्ड पाया गया है, कालीबंगन में जुते हुए खेत और मोहनजोदाड़ो में फिगरीन ऑफ डांसर। अगला सवाल देखते हैं, छत्तीस नंबर जो है, छत्तीस नंबर क्वेश्चन कहता है दोस्तों कि which of the following is not correctly match, सही से मैच नहीं है। आलमगीरपुर साइट है, कहाँ पे पड़ता है? उत्तर प्रदेश में, बिल्कुल सही मैच है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। लोथल गुजरात में पड़ता है, बिल्कुल सही मैच है। कालीबंगन राजस्थान में पड़ता है दोस्तों, हनुमानगढ़ जिले में, ना कि हरियाणा में। हरियाणा में पड़ता है राखीगढ़ी, बानावली, इस तरीके के साइट। रोपड़ पंजाब में पड़ता है, ये सही मैच है। तो आंसर होगा C, Kalibangan is a site of Indus Valley civilization situated in Hanumangarh district of Rajasthan. All other options are correctly matched except this one, C. अगला सवाल देखते हैं, evidence of bead making. Bead क्या होते हैं? छोटे छोटे ऐसे बीड्स बनाए जाते हैं पत्थर से, इसमें धागा पिरो के जो है ये माला बनाने का काम करते थे। बीड्स कुछ इस तरीके से होते हैं, छोटे छोटे बनाए जाते थे पत्थर से, और इसको धागे से पिरो के ये ज्वेलरी के तरीके से यूज किया करते थे। So evidence of bead making factories were found from which of the following archaeological site. तो ये दो जगह से पाया गया है दोस्तों। ये एक चन्हुदड़ो है जो कि प्रेजेंटली पाकिस्तान में पड़ता है, यहाँ पे बीड मेकिंग फैक्ट्री देखी गई है। इसके अलावा लोथल, लोथल में भी एविडेंसेस मिले हैं, जो रिमेनिंग जो पोर्शन होता है बीड मेकिंग के बाद जो कटा फटा जो पत्थर फेंका है इन्होंने, उससे पता चलता है कि ये जो है यहाँ पे आइवरी से भी ये बीड बनाते थे, सेल से बनाते थे, ऑयस्टर से बनाते थे। तो ये दो जगह है, चन्हुदड़ो और लोथल। चन्हुदड़ो प्रेजेंट है पाकिस्तान में है, लोथल इंडिया में है। आंसर होगा वन एंड फोर यानी कि सी। सो देख सकते हैं यहाँ पे वन एंड फोर यानी कि सी। तो दोस्तों बात करें तो ये काम जो है आज से पाँच हज़ार साल पहले लगभग हो रहा है, यानी कि तीन हज़ार बीसी के आसपास। So in Indus Valley civilization, goldsmiths were skilled in manufacturing of ornaments. Various types of items were made from shell, oyster and ivory. Bead making factories have been found from Chanhudaro and Lothal. The product of these factories were items of exports. ये क्या है? आइटम्स ऑफ एक्सपोर्ट्स ये हुआ करते थे, एक्सपोर्ट करती थी उस समय की सभ्यता इनको। कहाँ पे एक्सपोर्ट करती थी? मेसोपोटामिया हो गया, और भी इंटरनली एक्सटर्नली हर जगह एक्सपोर्ट किया जाता था। अगला सवाल देखेंगे, which of the following cast light on Indus Valley civilization. तो देखिए रॉक एडिक्ट जो है ना ये अशोका से संबंधित था, यानी कि मौर्यन पीरियड से संबंधित था। आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन ऑफ कोर्स, देखिए ये जो साइट है इंडस वैली सिविलाइजेशन, ये प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड का सबूत देता है हमें। प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड एक ऐसा पीरियड होता है जिसमें रिटर्न सोर्सेज हैं लेकिन उसे डिसाइफर नहीं किया गया है, प्लस इसमें आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज भी होते हैं। तो यहाँ पे रिटर्न सोर्सेज भी हैं, यहाँ पे लिखी गई हैं बातें, लेकिन हम पढ़ नहीं पाए हैं, ठीक है। तो ये प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड का साइट है, तो हमें जो है इसके बारे में जानकारी जो मेनली मिलती है वो आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन से मिलती है। रॉक एडिक्ट तो मैंने बताया कि अशोका के पीरियड में काफ़ी फेमस हुआ था। स्क्रिप्ट ऑन सील्स ये जो है, है indus valley civilization में, लेकिन इससे हमें जान, जानकारी कुछ नहीं मिलती है, हमें कुछ इससे पता ही नहीं चलता क्योंकि हम इसे पढ़ ही नहीं पाए हैं, डिसाइफर नहीं हो पाया है। रिलीजियस एपिक्स भी इसमें नहीं है। So the only source about Harappan civilization is archaeological remains found from the excavation, though the 400 pictorial signs of Harappan script have been found or recognized, but unfortunately it cannot be deciphered till now. अभी भी प्रयास चल रहा है। The main source of knowledge about Harappan civilization is, answer होगा अगेन सेम आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन, ये सब नहीं होगा। रॉक इंक्रिप्शन नहीं है इसमें, इंक्रिप्शन और टेराकोटा सील ये हम पढ़ नहीं पाए हैं तो कोई मतलब ही नहीं है, तो आंसर होगा सी ओनली। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन कहता है कि the maximum Indus sites were located in. Maximum Indus site जो है दोस्तों इंडस वैली में ही पाया गया है, इसी वजह से मैंने बताया था कि इसका नाम ही रख दिया गया indus valley civilization, ठीक है, सर जॉन मार्शल के द्वारा। तो अगर देखें हम मैप पे दोस्तों, तो ये जैसे भारत है, रफली ड्रॉ करूंगा, ठीक है, रफली ड्रॉ करूंगा, ऐसा कोई मैं बिल्कुल एक्सपर्ट टाइप नहीं ड्रॉ कर रहा हूँ। तो ये थोड़ा सा ये वाला पाकिस्तान रीजन हो गया, इधर अफगानिस्तान हो गया। तो ये जो indus valley civilization थी कुछ इस तरीके से फैली हुई थी, इस तरीके से ट्रायंगुलर ऑलमोस्ट शेप बनता था, ठीक है। ये वाला पूरा रीजन जो है थोड़ा सा इधर तक ले आओ तो ये ऐसे बनता है Indus valley civilization. So the maximum Indus sites were located in Indus Valley. The total area of Indus Valley Civilization was about twelve lakh ninety-nine thousand six hundred square kilometer and stretches in triangular shape in India. Bharat में देखा जाए इंडिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में, तो ओवरऑल इसका शेप बनता था ट्रायंगुलर। इंडिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में ये फैला हुआ था, ठीक है। तो ये तीन देशों के अलावा इस साइट, इनके साइट कहीं और नहीं पाए जाते हैं। अगला सवाल देखेंगे, इकतालीस नंबर सवाल कहता है कि findings from the recent excavation, अभी रिसेंटली एक्सकेवेशन हुआ है, अ, सनौली एक साइट है, हड़प्पन साइट, वहाँ पे क्या मिला है हमें? वहाँ पे दोस्तों तीन चार चीज़ें मिली हैं हमें। उसमें से जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो क्रीमेशन ऑफ ह्यूमन बॉडी। वहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट मिला है क्रीमेशन ऑफ ह्यूमन बॉडी मिला है, ठीक है, सनौली में।
सो सनौली जो है एक साइट है उत्तर प्रदेश में, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में पड़ता है, हड़प्पन साइट माना गया इसको। The major remains found from the excavation recently revealed the three big chariots. यहाँ पे तीन बिग चैरियट्स भी देखे गए हैं। क्रीमेशन ऑफ ह्यूमन बॉडी देखा गया है। और चैरियट जो है ये अपने आप में खास बात देखी गई है कि उस समय के लोग चैरियट यूज किया करते थे। क्या चैरियट जो है जनरली आर्यन पीरियड से हम मानते हैं, बट उस समय के हड़प्पन सिविलाइजेशन में ये यूज होता था। और इसका पहला एविडेंस हड़प्पन सिविलाइजेशन का कोई साइट है तो वह है Sanauli. A royal burial found from the site in which a chariot, sword and other things were kept inside. Royal burial रहा होगा, राजा वाजा का मरा होगा तो उसको ब्यूरी किया गया होगा। सनौली उत्तर प्रदेश। अगला सवाल देखेंगे। Indus valley civilization grew on the bank of the river they were. कौन कौन से रिवर के किनारे पे ये सिविलाइजेशन डेवलप हुआ था, ग्रू हुआ था? तो ये गंगा पे तो बिल्कुल नहीं हुआ था, तो चौथा हटा दो, बाकी सब है। इंडस पे भी ये था, चिनाब पे था, झेलम पे था, इंडस वैली में ये नदियाँ बहती हैं, तो तीनों होगा एक्सेप्ट गंगा, आंसर होगा B. So all major sites of Indus Valley civilization were located in valley of Indus, Chenab, Jhelum, Ghaggar, Hakra, जिसे सरस्वती दृश्यदावती भी बोलते हैं, Ravi, Sutlej, Dasht rivers. Manda was the most northern site. Manda जो है मैंने बताया था कि कहाँ पे है, मांडा है जे एंड के में, मोस्ट नॉर्दर्न साइट है, ठीक है, चिनाब वैली में पड़ता है। दाइमाबाद जो है परवरा रिवर के ऊपर बसा हुआ है और ये जो है साउदर्न मोस्ट साइट था, मैंने बताया था आपको शुरू में ही, महाराष्ट्र में पड़ता है। आलमगीरपुर ये जो है ईस्टर्न मोस्ट साइट था और सुतकेन, सुतका गेंदोर ये जो है वेस्टर्न मोस्ट साइट है, लोकेटेड है ये प्रेजेंट डे दस्त रिवर के बैंक पे पाकिस्तान में। तो आपको इसकी पूरे एक्सपेंशन के बारे में पता चल गया। फिर से बता देता हूँ, northern most site Manda, southern most site Daimabad, कहाँ पे, महाराष्ट्र में। Eastern most site Alamgirpur Uttar Pradesh, western most site Sutkagen Dor Pakistan. अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल कहता है कि the idol worship is believe to have started in. देखिए आइडल वर्शिप जो है ना ये स्टार्ट हो गया था प्री आर्यन पीरियड में, यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के पीरियड में ही स्टार्ट हो गया था। प्री आर्यन पीरियड का मतलब ही है इंडस वैली सिविलाइजेशन का पीरियड, क्योंकि उसके बाद तो आर्यन का पीरियड आ गया था, तो pre Aryan period Indus valley civilization. क्योंकि हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन में देखा है कि पशुपति की, पशुपति शिवा जो कि प्रोटो शिवा माना जाते हैं, उनकी मूर्ति ये पूजा करते थे और इसकी साक्ष्य जो है छोटे-छोटे लिंग्स मिले हैं, ठीक है, छोटे-छोटे मिनिएचर लिंग्स खिलौने के तरीके से ये भी मिला है, तो ये भी साक्ष्य है। मदर गॉडेस की ये पूजा करते थे, मदर गॉडेस फेमस सबसे जो है प्राइमरी गॉड इनकी हुआ करती थी। तो आइडल वर्शिप था इस समय, ठीक है, आइडल वर्शिप इस समय था।
So the beginning of idol worship can be traced to the period of pre Aryan. The terracotta, stone and metal made of idols of metal made idols of Pasupati Shiva and mother goddess have been found during the excavation from the Indus Valley sites, which indicates that the Indus people were worshipping these idols. अगला सवाल देखेंगे, Which site of Harappan civilization is located in Haryana? तो देखिए हरियाणा में इसमें से जो है वो बानावली है, और हरियाणा में खाली बानावली ही नहीं है, राखी गढ़ी भारत में इंडस वैली का सबसे बड़ा जो साइट है वो राखी गढ़ी ही है, तो ये भी हरियाणा में। इसके अलावा कुनाल, कुनल या फिर कुनाल कह सकते हैं, या फिर मीठा, मीताथल, मीताथल, ये चार साइट जो है पाए गए हैं, एक्सकेवेट किए गए हैं हरियाणा में। So Banawali was Harappan site located in Fatehabad district, Fatehabad district Haryana में पड़ता है। अदर हड़प्पन साइट्स जैसा कि मैंने बताया, Rakhigarhi number one site Indus valley civilization का एरिया के टर्म्स में भारत में, कुनल, इसके अलावा मीठाथल, इसके अलावा बिराना। अब इस पार्टिकुलर चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन है, cotton cultivation for clothing was started at first. तो देखिए कॉटन जो है ना विश्व को भारत की देन है, कॉटन जो है विश्व को इंडिया की देन है, इंडिया में ही स्टार्ट हुआ था कॉटन, ठीक है। सो कॉटन कल्टीवेशन, आंसर तो इसका डी होगा, cotton cultivation for textile was first introduced in India. Its remains have been found in the Indus Valley civilization also. The main industry of the Indus Valley civilization की मेन इंडस्ट्री ही टेक्सटाइल इंडस्ट्री हुआ करती थी, cotton textile industry main industry हुआ करती थी इनकी। तो विश्व को कॉटन जो है दिया है भारत ने, याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे ये particular topic Indus valley civilization खत्म होता है। अगला टॉपिक मैं लेके आऊँगा ऋग्वैदिक एंड पोस्ट वैदिक पीरियड, तो जुड़े रहिए, स्टे ट्यून्ड। चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो अभी कर लीजिए, इट्स इंपॉर्टेंट। Bye bye.